आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
क्वेश्चन में पूछा गया है is sweet potato analogous or homologous to potato tuber give reasons to support your answer तो यहाँ पर हम सबसे पहले बात कर लेते हैं एनालॉगस और homologous का मतलब क्या होता है। तो देखिए, ये हमारे कुछ प्रकार के ऑर्गन्स हैं। अगर मैं एनालॉगस की बात करूँ तो इसका मतलब क्या होता है, ये समझ लेते हैं पहले। एनालॉगस ऑर्गन्स हमारे वो ऑर्गन्स होते हैं जिसमें कि अगर मैं ओरिजिन की बात करूँ तो यहाँ पर होता है डिफरेंट ठीक है? यानी कि एंसेस्ट्री इनकी डिफरेंट हो सकते हैं या फिर ये अलग अलग स्ट्रक्चर से यहाँ पर निकले हो या फिर डेवलप हुए हो, ठीक है? स्ट्रक्चर यहाँ पर डिफरेंट होगा, यहाँ पर जो इसका क्या होगा ओरिजिन वो भी डिफरेंट होगा। पर अगर मैं यहाँ पर फ़ंक्शन की बात करूँ तो फ़ंक्शन यहाँ पर होना चाहिए सेम ठीक है? तो ये तो होता है हमारा एनालॉगस ऑर्गन अब अगर मैं बात करूँ यहाँ पर homologous ऑर्गन्स की तो homologous ऑर्गन्स जो होते हैं, इनका ओरिजिन होता है सेम ठीक है? इनका ओरिजिन होता है सेम पर यहाँ पर क्या होता है, इनका जो यहाँ पर फ़ंक्शन होगा, फ़ंक्शन यहाँ पर हो जाता है डिफरेंट, ठीक है? ये फ़ंक्शन डिफरेंट हो गया। तो अगर मैं एग्जांपल से आपको समझाऊं तो एनालॉगस का, एनालॉगस ऑर्गन्स का एग्जांपल आपके पास ये प्रत्यक्ष दे रखा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये क्या है, ये है हमारा पोटैटो tuber, ठीक है, आलू। और यहाँ पर अगर मैं बताऊँ शकरकंद है ये, तो ये क्या है, sweet potato, ठीक है, ये है हमारी sweet potato, sweet potato है ये, ठीक है। अगर मैं इसकी बात करूँ तो ये हमारी मॉडिफिकेशन होती है किसकी, मॉडिफिकेशन है ये हमारे रूट की, जबकि आपको पता ही होगा कि जो हमारी पोटैटो tuber है ये मॉडिफिकेशन है हमारे स्टेम की, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ओरिजिन तो डिफरेंट है, पर अगर मैं यहाँ पर फंक्शन की बात करूँ तो फंक्शन इन दोनों का सेम है। वो क्या है कि ये फूड स्टोरेज के लिए मॉडिफिकेशन है, ठीक है। दोनों के दोनों स्टार्च को यहाँ पर स्टोर करे बैठे हैं, तो इस वजह से यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, यहाँ देख सकते हैं कि ओरिजिन डिफरेंट है जबकि फंक्शन सेम है, तो इसलिए ये हमारे दोनों कैसे हैं, एनालॉगस है, ना कि homologous. homologous का अगर मैं आपको एक एग्जांपल दूं तो homologous का एग्जांपल आपका हो सकता है कुकुरबिट्स में जो कुकुरबिट्स में जो हमारे टेंड्रल्स होते हैं और हमारे जो बोगनवेलिया है, ठीक है, बोगनवेलिया जो है इसके जो यहाँ पर थॉर्न्स होते हैं, ये दोनों के दोनों स्टेम की मॉडिफिकेशन है, पर इनके फंक्शंस यहाँ डिफरेंट हैं। कैसे, कुकुरबिट का टेंड्रल तो यहाँ पर अपने प्लांट को सपोर्ट देने के लिए ये क्या करेगा, किसी सपोर्ट के साथ ऐसे ये यहाँ पर अटैच हो जाएगा, तो ये अपने प्लांट को सपोर्ट दे रहा है। पर अगर मैं यहाँ बोगनवेलिया की थॉर्न की बात करूँ तो ये हमारा क्या है, ये हमारा असल में प्रोटेक्शन देता है अपने प्रिडेटर्स पे, या फिर जो भी इसके ऊपर यहाँ पर फीड करेंगे, कैटल फीड करिए, तो ये थॉर्न्स उससे बचाएंगे, तो ये प्रोटेक्शन के लिए और ये है इसके क्लाइंबिंग सपोर्ट के लिए। तो यहाँ पर फंक्शन डिफरेंट है पर ओरिजिन सेम है, तो इसलिए ये homologous होंगे। तो यहाँ हमने बात कर लिया कि sweet potato हमारा एनालॉगस है पोटैटो tuber से। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।